प्रेरितों के कामों का वर्णन चौथा अध्याए जब वे लोगों से यह कह रहे थे तो याजक और मंदिर के सरदार और सदू की उन पर चढ़ आए क्योंकि वे बहुत क्रोधित हुए कि वे लोगों को सिखाते थे और इश्यू का उदाहरण दे दे कर मरे हुँं के जी उठ का प्रचार करते थे और उन्होंने उन्हें पकड़ कर दूसरे दिन तक हवालात में रखा क्योंकि संध्या हो गई थी परंतु वच्चन के सुनने वालों में से भहुतों ने विश्वास किया और उनकी गिंती पांच हजार पुरशों के लगभग हो गई दूसरे दिन ऐसा हुआ कि उनके सरदार और पुरणिये और शास्त्री और महायाजक हन्ना और कैफा और युहन्ना और सिकंदर और जितने महायाजक के घराने के थे सब यरुशले में इखटे हुए और उन्हें बीच में खड़ा करके पूशन लगे कि तुमने यह काम किस स नाम से किया है तब पतरस ने पवित्रात्म से परिपूर्ण होकर उन से कहा हे लोगों के सरदारों और पुर्णियों इस दुरबल मनुश के साथ जो भलाई की गई है यदि आज हम से उसके विशे में पूछ पाच की जाती है तो वह क्यों कर अच्छा हुआ तो तुम सब और सारे इस्राइली लोग जान लें कि इश्य मसी नासरी के नाम से जिसे तुमने क्रूस पर चढ़ाया और परमेश्वर ने मरे हुँ में सिजलाया यह मनुश तुम्हारे सामने भला चंगा खड़ा है यह वही पत्थर है जिसे तुम राज मिस्त्रियों ने तुछ जाना और वह कोने के सिरे का पत्थर हो गया और किसी दूसरी के द्वारा उधार नहीं क्योंकि स्वर्ग के नीचे मनुश्यों में और कोई दूसरा नाम नहीं दिया गया जिसके द्वारा हम उधार पा सकें जब उन्होंने पत्रस और यहन्ना का हियाव देखा और यह जाना कि य ये अनपण और साधरन मनुश्य हैं, तो अचम्भा किया, फिर उनको पहचाना कि ये यिश्यू के साथ रहे हैं, और उस मनुश्य को जो अच्छा हुआ था, उनके साथ खड़े देखकर, वे विरोध में कुछ ना कह सके, परन्तु उन्हें सभा के बाहर जाने की आग्या दे और हम उसका इंकार नहीं कर सकते, परन्तु इसलिए कि ये बात लोगों में और अधिक फैल न जाए, हम उन्हें धमकाएं कि वे इस नाम से फिर किसी मनुश्य से बातें न करें, तब उन्हें बुलाया और चितौनी देकर ये कहा, कि इश्यू के नाम से कुछ भी न बोलना और न सिखलाना, परन्तु पत्रस और यहन्ना ने उनको उत्तर दिया, कि तुम ही न्याय करो, कि क्या यह परमेश्वर के निकट भला है, कि हम परमेश्वर की बात से बढ़कर तुम्हारी बात मानें, क्योंकि यह तो हमसे हो नहीं सकता, कि जो हमने देखा और सुना है, वे वे न कहें, तब उन्होंने उनको और धमका कर छोड़ दिया, क्योंकि लोगों के कारण उन्हें दंड देने का कोई दाम नहीं मिला, इसलिए कि जो घटना हुई थी, उसके कारण सब लोग परमेश्वर की बढाई करते थे, क्योंकि वे मनुष जिस पर यह चंगा करने का चि उन से कहा था, उनको सुना दिया, यह सुनकर उन्होंने एकचित होकर उचे शब्द से परमेश्वर से कहा, हे स्वामी, तू वही है, जिसने स्वर्ग और प्रत्वी और समुद्र और जो कुछ उन में हैं बनाया, तू ने पवितरात्म के द्वारा अपने सेवक हमारे पित प्रत्वी के राजा खड़े हुए और हाकीम एक साथ इखटे हो गए, क्योंकि सच मुझ तेरे सेवक यिश्यू के विरोध में, जिसे तूने अभिशेक किया, हेरोदेस और पुंतियूस पिलातूस भी, अन्य जातियों और इस्राइलियों के साथ इस नगर में इखटे हु कि जो कुछ पहले से तेरी सामर्थ और मती से ठहरा था, वही करें, अब हे प्रभु, उनकी धमकियों को देख, और अपने दासों को यह वर्दान दे, कि तेरा वचन बड़े हियाव से सुनाएं, और चंगा करने के लिए तू अपना हाथ बढ़ा, कि चिन्न और अधभुत काम, तेरे पवित्र सेवक, ईश्य के नाम से किये जाएं, जब वे प्रार्तना कर चुके, तुवे स्थान जहां वे इखटे थे हिल गया, और वे सब पवित्रात्म से परिपोन हो गए, और परमेशर का वचन हियाव से सुनाते रहे, और विश्वास करने वालों की मंडली, एक चित और एक मन के थे, यहां तक की कोई भी अपनी संपत्ती अपनी नहीं कहता था, परंतो सब कुछ साजे का था, और प्रेरित बड़ी सामर्त से प्रभु ईश्य के जी उठने की गवाही देते रहे, और उन सब पर बड़ा अनुग्रह था, और उन में कोई भी दरिद न था, क्योंकि जिनके पास भूमी या घर थे, वे उनको बेच बेच कर बिकी हुई वस्तों का दाम लाते, और उसे प्रेरितों के पाउं पर रखते थे, और जैसी जिसे आवशकता होती थी, उसकी अनुसार हर एक को बांट दिया करते थे, और यूसुफ नाम कुपरुस क एक लेवी था, जिसका नाम प्रेरितों ने बर नबा अर्थात शांती का पुत्र रखा था, उसकी कुछ भूमी थी, जिससे उसने बेचा और दाम के रुपिय लाकर प्रेरितों के पाउं पर रख दिये.